अगेन वेलकम यू इन आनलान क्लासेज आप विशप एकडमी महराज देखा एडिशन और सब्ट्रेक्शन आप डेसिमल्स डेसिमल नंबर को कैसे है डेसिमल्स करेंगे और उनसे रिलेटर कुछ एक्जांपल भी साल किये गए आईए कुछ और क्वेशन साल किये जाएं आप थ्रे वे क्वेशन नंबर वन से एड तक किसब एड करना है इन डेसिमल नंबर को एड करना है तो एडिशन और सब्ट्रेक्शन में क्या आपको ध्यान देना है पहले उनको लाइड डेसिमल में आप रिप्रिजेंट कर लेंगे तब एड या सब्ट्रेट करेंगे नंबर क तो 128, इसमें one question solve करा दे रहा है, question number 5, बाकि सब आप solve कर लेंगे, 26.9, 26.9, 19.74, 19.74, 231.769, and 0.048, 0.048, तो सबसे पहले इनको like decimal में आप रेप्रेजंट कर रहे हैं, like decimals equal to, देख सकते हैं आपर greater, यानि point के 3 place तक क्या number है, maximum 3 place तक, यह भी number point के 3 place तक है, तो maximum 3 place तक सभी number को आप रजिस्ट कर रहे हैं, 26.9, इसको ऐसे लिख सकते हैं, 26.900, इसके बाद 0 अप यूज कर सकते हैं, इसको 19.74, 0.3 place तक हो गया, यह number ऐसे रहने तेंगे, 231.769, and last 0.048, इसको आप गया, 26.900, प्लस 19.740, प्लस 231.769, plus 0.048, 0.048, अभी को आट कर लिया जा, 9 plus 8, 17, remainder, कहरी वन करेगा, अभी स्को आट कर लिया जा, 1 plus 4, 5, 5 plus 6, 11, 11 plus 4, 15, अभी भी वन करी करेगा, तो 9 or 1, 10, 10 or 7, 17, plus 17, 17 plus 7, 24, कहरी 2 होगा, 9, 1, 10, 10 plus 6, 16, 16 plus 2, 16 plus 2, 16, 2, 18, कहरी 1 होगा, 2, 1, 3, 3, 6, और 1, 7, और 2 को ऐसे लिखे लेंगे, तो 278.457, ऐसे बाकी सबको आप साल्व कर सकते हैं, next आपका हम, subject, question number 9 to 16, इन सम्में subtraction करना है, question number 13, subject 0.68, 0.68 from 1.007, 1.007, यानि इसको इसमें से subtract करना है, तो यहाँ पर भी इसको पले like decimal में चिंज कर लिए जाएं, 1.007-0.68, इसको 6, 8, 0 भी लिख सकते हैं, point के 3 place तक दोनों number हो गए, अब subtract कर लिया जाए, तो 7-0, 7 आ जाएगा, यहाँ 0 है, 0 में subtract नहीं होगा, यहाँ से 1 केरी करेगा, तो 10, 10 minus 8, 2 हो जाएगा, यहाँ पर आपका 9 होगा, वोन यहाँ केरी करेगा, यहाँ तो 9 होगा, 9 minus 6, 3 हो जाएगा और यहाँ पर 0, यहाँ 0.327, यहाँ 1, question number 18, what is to be added to this, to get 63.58, इसमें क्या एड करेंगे इसको आप कैसे find out करेंगे suppose that 7, 7 में कौन सा number एड करेंगे कि हमको 12 मिल जाए तो आप क्या करते हैं 12 माइनस 7 कर लेंगे यानि 5 required number क्या हो जाएगा 5 तो required number आपको कैसे मिला 12 में से 7 को subject कर लिया गया जो value आगा वही आपका required number हो जाएगा तो उसी तरह से यहाँ पर कर रहा है इसमें कितना add करें ताकि आपको value क्या मिल जाए 92 तो 92 से यह number subject कर लें आपको required number मिल जाएगा तो required number is equal to 92 minus 63.58 तो इसको आपको एसमें लिख सकता है 92.00 like decimal में change कर लिया जा है minus 63.58 subtract कर ला है 0 से 8 subtract नहीं होगा यहाँ से carry करेगा 1 तो 10 10 minus 8 10 minus 8 2 हो जाएगा यहाँ पर आपका 9 होगा 9 minus 5 4 और यहाँ पर 1 carry किया तो value 1 होगा 1 से 3 भी ने subtract होगा तो यहाँ से 1 carry करेगा 11 11 minus 3 11 minus 3 8 हो जाएगा और यहाँ पर value क्या होगा 8 8 minus 6 2 यानि 28.42 यही आपका required number हो जाएगा तो ऐसे आप question number 19 भी करलेंगे question number 20 by how much should this be increased to get this यानि 32.67 में कितना increase करा है ताक कि आपको value 60.1 मिल जाएगा तो यहाँ भी होगा करना 60.1 से अब separate कर लेंगे आपको required number मिल जाएगा तो इस तरह से question number 20, 21, 22 यान exercise 3 भी आपको होगा सापी में साल्व कर लेंगे ठैंक्यो